सुप्रभात बच्चों, कैसे हैं आप? आज का हमारा नौवीं कक्षा का व्याकरण का विषय है अलंकार। अलंकार शब्द का अर्थ। अलंकार शब्द क्री धातु में अलम उपसर्ग और घ प्रत्यय के योग से बना है। अलंकार शब्द का शाब्दिक अर्थ है अलंकृत करने वाला, शोभा या सौंदर्य बढ़ाने वाला। जिस प्रकार आभूषण या गहने नारी के सौंदर्य को बढ़ाते हैं, उसी प्रकार उपमा, रूपक आदि अलंकार काव्य के सौंदर्य को बढ़ाते हैं। परिभाषा। एक संस्कृत आचार्य के अनुसार काव्य शोभा करान धर्मान अलंकारान प्रचक्षते, अर्थात काव्य की शोभा बढ़ाने वाले अनिवार्य धर्म ही अलंकार हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि शब्द और अर्थ में चमत्कार उत्पन्न कर काव्य की शोभा बढ़ाने वाले तत्व अलंकार कहलाते हैं। वर्गीकरण। वर्गीकरण का अर्थ है कितने भेद। अलंकार को मुख्य दो भागों में बांटा जा सकता है, शब्दालंकार, अर्थालंकार। शब्दालंकार हैं हमारे अनुप्रास, यमक, श्लेष आदि। अर्थालंकार हैं उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, मानवीकरण आदि। शब्दालंकार। अभी हमने पढ़ा कि हम अलंकारों को दो भागों में बांट सकते हैं, शब्दालंकार और अर्थालंकार। अब शब्दालंकार किसे कहते हैं? जहाँ शब्द विशेष के कारण चमत्कार उत्पन्न होता है उसे शब्दालंकार कहते हैं। जहाँ काव्य में अर्थ के कारण चमत्कार उत्पन्न होता है उसे अर्थालंकार कहते हैं। अब हम सबसे पहले शब्दालंकारों का अध्ययन करेंगे। अनुप्रास अलंकार। जहाँ व्यंजनों की एक या अनेक बार आवृत्ति होती है वहाँ अनुप्रास अलंकार होता है। जैसे चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही थी जलथल में, यहाँ च की बार बार आवृत्ति के कारण अनुप्रास अलंकार है। यदि यहाँ पर सुंदर चंचल किरणें होता तो काव्य में वह सुंदरता नहीं बनती और न ही अनुप्रास अलंकार होता। उदाहरण है अनुप्रास अलंकार के, कानन कठिन भयंकर भारी, तो यहाँ पर क की आवृत्ति के कारण अनुप्रास अलंकार है। तरणी तनुजा तट तमाल तरुवर, यहाँ पर तय की आवृत्ति के कारण अनुप्रास अलंकार है। राम सबसे बड़ा उससे बड़ा न कोई, जो उसका सिमरन करे शुद्ध आत्मा होए।
अंतिम वर्ण य की आवृत्ति के कारण यहाँ अनुप्रास अलंकार है। पूत कपूत तो का धन संचय, पूत सपूत तो का धन संचय, प की आवृत्ति के कारण अनुप्रास अलंकार है। गुण गौरव की गहरी गाथा, ग की आवृत्ति के कारण यहाँ अनुप्रास अलंकार है।